Hello students, welcome back to elite tutors book solution. चलिए इस वीडियो में तो हम देखने ही वाले हैं BHETILAAGI JIVA इस संतवाणी का टेक्सचुअल जो स्वाध्याय प्रश्न है उसके उत्तर का एक्सप्लेनेशन। लेकिन अगर आपने इस लेसन का, इस कविता का, इस संतवाणी का अगर आपने वीडियो लेक्चर नहीं देखा, इसको अगर आपने समझा नहीं है इस पूरे लेसन को, तो पोएम को सॉरी, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को देख लीजिए जो एलीट ट्यूटर्स चैनल पे है, और इसका लिंक भी इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। उसके बाद स्टूडेंट्स, अगर आपको और भी एक वीडियो चाहिए जहाँ पे हम एक्स्ट्रा क्वेश्चंस देखेंगे इसी संतवाणी में से, तो आप प्लीज़ कमेंट करिए, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको क्या करेगा, एक्स्ट्रा क्वेश्चन के साथ हेल्प करेगा जो एग्जाम्स में आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। होप करता हूँ कि आपने लेसन को पहले समझ लिया है, उसके बाद आप यहाँ पे आ रहे हो, क्योंकि लेसन को समझने के बाद अगर आप यहाँ पे आ रहे हो तो आपको बहुत जल्दी समझ में आ जाएगा स्टूडेंट्स। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है टेक्स्ट बुक के अंदर वो है कोष्टक पूर्ण करा। अगर आप देखोगे तो ये है कोष्टक पूर्ण करा। तो हम ये सारी चीज़ें फिल करने वाले हैं। लेसन को पढ़ के आने के बाद बहुत ईजी पड़ेगा स्टूडेंट्स। तो चलिए पहला ये वाला क्वेश्चन देखते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। और चलिए फिर उसके बाद यहाँ तक हमको देखना है, यहाँ तक हमको देखना है, ये नहीं करेंगे, ये तीन यहाँ तक देखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो कोष्टक पूर्ण करा में ये आपका कोष्टक है। सबसे पहले देखिए क्या लिखा है कि यहाँ पे तीन, ये दो नंबर्स हैं और यहाँ पे तीन कॉलम का हेडिंग क्या है कि वाट बघणारा, मतलब रास्ता देखने वाला, इंतज़ार करने वाला कौन रहेगा यहाँ पे, वो दिया है यहाँ पे, कहीं पे दिया कहीं पे नहीं दिया है। सेकेंड यहाँ पे दिखा है कि कोणाची वाट बघतो, वो जो इंतज़ार कर रहा है, वो जो रास्ता देख रहा है, तो वो किसका रास्ता देख रहा है, तो कुछ दिया है और कुछ नहीं दिया, जो नहीं दिया वो आपको फिल करना है। फिर वाट बघण्याची, बघण्याचे कारण, अब वो क्यों रास्ता देख रहा है उसका आपको रीज़न बताना है। तो पहला ये क्वेश्चन है। अब इसमें अगर आप देखोगे तो दो चीज़ आपको दिया है, वाट बघणारा और लिखा है वहाँ पे चकोर, मतलब चकोर ये इंतज़ार कर रहा है, ये किसी का रास्ता देख रहा है, और वाट बघण्याचे कारण, और क्यों रास्ता देख रहा है वो, चंद्र किरण हेच त्याचे जीवन। तो हमको क्या करना है, हमको बताना है कि कोणाची वाट बघतो, तो ये किसका इंतज़ार कर रहा है, इंतज़ार कौन कर रहा है वो बताया गया है, किस लिए वो इंतज़ार कर रहा है वो बताया गया है, पर अपने को बताना है कि किसका इंतज़ार कर रहा है। तो अगर आप लेसन पढ़े हो तो यहाँ पे हमने ये पिक्चर दिया था, तो चकोर पक्षी किसका इंतज़ार करता है स्टूडेंट्स, चंद्रमा का, है ना, पूर्णिमे का, चंद्रमा का। तो इसलिए हम यहाँ पे लिखेंगे पूर्णिमेचा चंद्रमा। तो ये उसका पहला आंसर है। मैं आपको फिर से बता रहा हूँ कि अगर आपने लेसन नहीं पढ़ा है और आप यहाँ पे आ रहे हो तो आपको मज़ा नहीं आएगा ज़रा भी, और लेसन पढ़े हो ना तो आपको लगे कि सब तो मुझे आने लगा आराम से। इसके लिए रिक्वेस्ट है कि पहले आप लेसन समझ लीजिए। चलिए इसके बाद देखते हैं। अब यहाँ पे आपको दो ब्लैंक फिल करना है। यहाँ पे किसका रास्ता देखा जा रहा है वो बताया है, माहेरचे बोलावणे येणे, ये आपको बताया जा रहा है कौन देख रहा है इसका रास्ता और क्यों देख रहा है। तो अगर आप देखोगे ये वाले से तो माहेरचे बोलावणे येणे, तो कौन देख रहा है कि कौन ये इंतज़ार कर रहा है कि माहेर से कोई आएगा, तो ऑब्वियसली बेटी, तो उसका आंसर है लेकी। और वाट बघण्याचे कारण, क्यों वो इंतज़ार कर रही है कि माहेर से, मायके से कोई उसके ससुराल में आए और उसको लेकर जाए। कोई ऐसा कोई ओकेजन चल रहा है, कोई ऐसा त्यौहार चल रहा है, तो लेसन में अगर आपने पढ़ा रहेगा तो आपको पता रहेगा कि दिवाली सण, क्योंकि दिवाली का त्यौहार है और इस मौके पे हमेशा ऐसा होता है। मुरारी क्या करता है, अपने बेटी को लेकर जाता है अपने घर पे। चलिए इसके बाद अगर हम देखेंगे तो वाट बघणारा, इसमें लिखा है भूकेलेला बाळ, मतलब भूखा हुआ बच्चा। अब आपको दोनों बताना है किसका रास्ता देख रहा है, किसका इंतज़ार कर रहा है और क्यों कर रहा है। तो फिर से वही बात है, पाठ में अगर हम देखेंगे तो ये बच्चा रो रहा है और वो इंतज़ार किसका कर रहा है, और वो भूखा है तो वो इंतज़ार अपनी माँ का कर रहा है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे माऊलीची, क्योंकि माँ को माऊली बोला गया है, पोएम में आपने देखा रहेगा। और क्यों वाट बघण्याचे कारण, क्यों वो कर रहा है, क्यों वो इंतज़ार कर रहा है, तो ये भी आपने पाठ में देखा है, भूख की वजह से, क्योंकि उसको भूख लगा है और इसीलिए वो मम्मी का इंतज़ार कर रहा है, माँ का इंतज़ार कर रहा है। चलिए इसके बाद अगर देखेंगे तो अब ये तो सब उदाहरण थे, आपने देखा था इसके अंदर। अब खास बात है कि पांडुरंगाची मतलब कोणाची वाट बघतो, पांडुरंगाची। अभी विठ्ठल भगवान का रास्ता इंतज़ार देखने वाला कौन है और क्यों है, तो आपने पढ़ा है, इसके जो कवि हैं, संत हैं, उन्होंने देखा है, तो उसका संत आपने देखा रहेगा, तो वो है संत तुकाराम। और क्यों देख रहे हैं, क्योंकि उन्हें बहुत आस लगी है, भेटीची आस, उनको बहुत इंतज़ार है, मिलना है। जैसा सब यहाँ पे उदाहरण दिया वैसे उनको भी इंतज़ार है। आप पोएम पढ़ो, आपको समझेगा स्टूडेंट्स। चलिए आपका ये फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे फिनिश होता है। सेकंड क्वेश्चन अगर देखेंगे तो वो लिखा है योग्य अर्थ शोधा, जो आपको यहाँ पे समझ में आ रहा है। तो ये दोनों हम कंप्लीट करेंगे, एक और एक। ये भी आपने पार्ट में पढ़ा रहेगा स्टूडेंट्स, मतलब फर्स्ट वीडियो में। मैं बार बार फर्स्ट वीडियो बोल रहा हूँ इसलिए ताकि आपको पोएम को समझना ज़रूरी है आपका, उसके बाद ही आपको बहुत मज़ा आ जाएगा, आपको ऐसा लगेगा कि आज लेसन आपका ख़त्म हो गया स्टूडेंट्स। चलिए यहाँ पे हम देखेंगे तो आस लागणे म्हणजे, फिर से वही बात है, इसमें समझाया गया। आस लागणे आपने देखा रहेगा, वहीं पे पढ़ा था हमने ध्यास लागणे। सेकेंड वाटुली म्हणजे, ये भी पढ़ा था उसके अंदर, उसका आंसर है वाट। ये बहुत ईजी था। चलिए इसके आगे बढ़ते हैं। इसके आगे भावार्थ आधारित या भावार्थ आधारित है ना, तो इसमें देखेंगे तो फिर से आप ये तीन क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करोगे, पहला, दूसरा, तीसरा। तो ये तीनों एक साथ हम एक के बाद एक, सॉरी एक के बाद एक हम सॉल्व करेंगे। तो पहला क्वेश्चन वहीं से है, क्या लिखा है कि संत पांडुरंगाच्या भेटीबाबत दिलेल्या दृष्टांतातील तुम्हाला आवडलेला दृष्टांत स्पष्ट करा। अब इसका मीनिंग क्या है कि संत तुकाराम महाराज ने पांडुरंग से मिलने के लिए दिए हुए जो उदाहरण है, जो एग्जाम्पल्स है, उन सभी एग्जाम्पल में से तुम्हाला, आपको, तुमको आवडलेला, पसंद आया हुआ जो उदाहरण है उसको स्पष्ट करो। तो आपको कोई भी एक उदाहरण लेना है और उसको स्पष्ट करके बताना, उसका मीनिंग आपको बताना है कि वो आपको क्यों पसंद है। तो हम यहाँ पे कोई भी ले सकते हैं, हम लेते हैं, चलिए हमने यहाँ पे क्या किया, ये आंसर को हमको एक्सप्लेन करना है। अब ये क्वेश्चन को थोड़ा अरेंज कर रहे हैं इमेज के लिए, तो ये इसको सेंटर में कर दिया और यहाँ पे हम इमेज ले रहे हैं स्टूडेंट्स, ये दो इमेज। तो इन दो इमेज के हिसाब से आपको बताना है कि आपको कौन सा दृष्टांत या आपको कौन सा एग्जाम्पल पसंद आया। तो आपको ये वाला पसंद आया, यहाँ पे आप बता रहे हो कि भूखा हुआ जो बच्चा था जो अपने माँ के लिए, माँ का इंतज़ार कर रहा था क्योंकि उसको बहुत भूख लगी थी, आपको वो वाली लाइन जो है, वो वाली जो अभंग है, वो आपको आ, मतलब काव्य पंक्ति वो आपको पसंद आया, तो आप बताइए। तो यहाँ पे क्या लिखा देखिए, संत तुकारामांनी या अभंगात, इस अभंग में दिलेले लहान बाळाचे उदाहरण मला खूप आवडते। तो इस लाइन में आप क्या बता रहे हो कि संत तुकाराम ने इस कविता में जो अभंग दिया है उसमें छोटे से बच्चे के बारे में जो उन्होंने उदाहरण दिया है वो मुझे बहुत पसंद है। और इसीलिए आपने लिखा कि संत तुकारामांनी या अभंगात दिलेले लहान बाळाचे उदाहरण मला खूप आवडते। अब आपको स्पष्ट करना है क्यों, ज्याप्रमाणे लहान बाळाचे, या स्पष्ट करना इस बात को, सॉरी क्यों नहीं, इस बात को आपको स्पष्ट करना है कि इन्होंने ऐसा क्यों दिया है, आ, मतलब संत तुकाराम ने आ, इस बच्चे का जो उदाहरण है आखिर क्यों दिया है और अपने आप को उस बच्चे से क्यों जोड़ लिया है। तो यह यहाँ पे लिखा है कि ज्याप्रमाणे लहान बाळाचे विश्व हे त्याची आईच असते, मतलब जिस तरीके से छोटे से बच्चे की जो दुनिया है, पूरी दुनिया, वो उसकी माँ ही होती है। मतलब छोटे बच्चे के लिए अगर कुछ है या पूरी दुनिया अगर कोई है तो वो उसकी माँ है। त्याचप्रमाणे उसी तरीके से तुकारामांचे, इनके लिए भी विश्व, पूरी दुनिया अगर कोई है म्हणजे तो वो फक्त मतलब सिर्फ विठ्ठलच आहे। तो यहाँ पे आप दो लाइन समझ रहे हो कि जिस तरीके से छोटे बच्चे के लिए पूरी जो दुनिया है वो उसकी माँ है होती है, उसी तरीके से तुकाराम के लिए, संत तुकाराम के लिए जो पूरी दुनिया है उसका मतलब सिर्फ और सिर्फ विठ्ठल भगवान है। तो देखिए यहाँ तक आपको समझा रहेगा। आगे क्या लिखा है कि बाळाला भूक लागल्यावर, बच्चे को जब वो भूख लगता है तो क्या होता है, तो अतिशय बहुत ज़्यादा आतुरतेने, बेताबी से आपल्या आईची वाट पाहतो, अपनी माँ का इंतज़ार करता है। ये भी आपको समझ में आता रहेगा कि जब बच्चे को भूख लगता है तो वो बहुत ज़्यादा आतुरते से अपनी माँ का इंतज़ार करता है। तिची भेट होणे, उसकी माँ अगर उसे दिख जाए, हे त्याचे ध्येय असते, और यही उसका लक्ष्य रहता है कि उसकी, उसकी माँ उसे दिख जाए, उसकी माँ उसकी तरफ आ जाए।
त्याचप्रमाणे इसी तरीके से विठ्ठलाची भेट, विठ्ठल भगवान की जो भेंट है, हे संत तुकारामांच्या जीवनाचे ध्येय है। तो ये उसी तरीके से आ, संत तुकाराम के लिए विठ्ठल भगवान की जो भेंट है वो उनके लिए एक ध्येय है, उनका एक जीवन है, उनका एक मकसद है। बस उनको यही चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। तो चलिए फटाफट अगर देखेंगे तो क्या लिखा कि संत तुकाराम महाराज ने इस अभंग में जो इस मतलब काव्य कविता में अभंग में जो दिए हुए उदाहरण है, दिए हुए छोटे बच्चे का जो उदाहरण है वो मुझे बहुत पसंद आया। जिस तरीके से छोटा जो बच्चा है उसके लिए उसकी जो विश्व, उसके लिए जो दुनिया है वो उसकी माँ है, माँ होती है। उसी तरीके से तुकाराम के लिए अगर कोई दुनिया है तो मतलब उसका सिर्फ और सिर्फ विठ्ठल भगवान है। बच्चे को जब भूख लगता है तो बहुत ज़्यादा वो आतुरते से अपने माँ का इंतज़ार, रास्ता देखता है। उसका, उसकी, उससे मिलना ही उसका एक ध्येय होता है, उसका मकसद होता है। उसी तरीके से विठ्ठल भगवान से मिलना ही संत तुकाराम के लिए के जीवन का एक मकसद है। चलिए इसके बाद सेकंड वाला जो है भावार्थ आधारित वो देखते हैं। सेकंड वाला क्वेश्चन है चकोराच्या दृष्टांतातून, मतलब चकोर जो पक्षी है उसके एग्जाम्पल से संत तुकाराम काय सिद्ध करू इच्छितात। तो चकोर पक्षी का जो उदाहरण संत तुकाराम ने अपने अभंग में दिया है तो उससे वो क्या सिद्ध करना चाहते हैं, हे तुमच्या शब्दात लिहा, ये आपको अपने शब्द में लिखना है। तो आप थोड़ा बहुत अपने मर्जी से लिखोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है स्टूडेंट्स। चलिए हम देखते हैं, इसका आंसर ये है। थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं और इमेज ले लेते हैं अपने इस लेसन में से जो अपने उसमें लेसन में एक्सप्लेन किया था। तो यहाँ पे आप देखो चकोर पक्षी के लिए उसका जो आ, मतलब लक्ष्य है वो पूर्णिमा के चंद्र पे ही होता है, क्योंकि वहाँ से आने वाली जो किरण होती है उसी का सेवन करके वो ज़िंदा रह सकता है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि संत तुकारामांना विठ्ठल भेटीची आस लागली आहे। तो हमने पूरे पोयम में देखा है कि संत तुकाराम को सिर्फ एक ही चीज़ की आस लगी हुई है, एक ही चीज़ का उनका तड़प है और वो है विठ्ठल भगवान से मिलना, उनकी मुलाकात करना। फिर आगे उन्होंने क्या बताया, आगे यहाँ पे क्या लिखना है हमको कि ज्याप्रमाणे पौर्णिमेचा चंद्रमा, जिस तरीके से पूर्णिमा का जो फुल मून डे होता है, जो पूरा का पूरा चांद आसमान में दिखाई देता है, तो ज्याप्रमाणे पौर्णिमेचा चंद्रमा हेच चकोराचे जीवन असते। तो यही चकोर पक्षी के लिए जीवन होता है। चकोर पक्षी आपने देखा काल्पनिक पक्षी है जो हमने पोएम में समझाया है। पौर्णिमेच्या चंद्राची तो आतुरतेने वाट पाहत असतो। अब अगर पूर्णिमे का चंद्रमा चकोर पक्षी का जीवन है तो वो अगर इंतज़ार करेगा बेसब्री से अगर, तो किसका करेगा? चंद्रमा का, यानी चंद्र का। तो पौर्णिमेच्या चंद्राची तो आतुरतेने वाट पाहत असतो, तो वो भी इंतज़ार करता है बहुत बेसब्री से पौर्णिमे के चंद्र का। तो त्याचप्रमाणे, तो उसी तरीके से तो यही सिद्ध करना चाहते हैं कि इसके एग्जाम्पल में जो हालत इसकी हुई है आ, किरण पाने के लिए, क्योंकि उसी से वो ज़िंदा रहेगा, तो मेरी भी वही हालत है कि तेरे दर्शन से ही मैं ज़िंदा रह पाऊँगा।
तो त्याचप्रमाणे पांडु पंढरपूरच्या विठ्ठलाच्या भेटीची संत तुकारामांना आस लागली आहे। तो उसी तरीके से पंढरपुर में विराजमान जो श्री विठ्ठल है, भगवान है, उनके भेटी से, उनके मुलाकात से ही संत तुकाराम की आस लगी हुई है। उनसे मिलने के बाद ही संत तुकाराम को समाधान मिलेगा। विठ्ठलाचे दर्शन हेच जणू त्यांच्या त्याच्या जीवनाचे अंतिम ध्येय आहे। तो विठ्ठल का जो दर्शन है, यही लगता है कि संत तुकाराम के जीवन का एक आखिरी मकसद है, इससे ज़्यादा उनको और कुछ नहीं चाहिए। तो देखिए क्या लिखा है कि संत तुकाराम विठ्ठल विठ्ठल भगवान के मुलाकात करने की आस लगाकर बैठे हुए हैं। जिस तरीके से पूर्णिमे का चांद जो होता है वही चकोर पक्षी के लिए जीवन होता है, और पूर्णिमे के चांद की वो बहुत आतुरते से यानी बेसब्री से इंतज़ार करता रहता है, देखता रहता है। उसी तरीके से पंढरपुर के विठ्ठल के लिए, विठ्ठल से मिलने के लिए संत तुकाराम भी आस लगाकर बैठे हुए हैं। विठ्ठल के दर्शन, विठ्ठल भगवान का जो दर्शन है वही जैसे उनके जीवन का एक आखिरी मकसद रहा है। चलिए इसके बाद आखिरी जो क्वेश्चन है वो देखते हैं। आखिरी क्वेश्चन है कि तुम्ही तुमच्या जवळच्या मित्र किंवा मैत्रिणीच्या भेटीला आसुसले आहात। तो यहाँ पे मित्र और मैत्रीण से आप समझ सकते हो। तो समझिए आपका कोई मित्र है और या आपकी कोई मैत्रीण है, गर्ल्स के लिए ऐसा समझिए, और आप उनसे मिलना चाहते हो, क्योंकि मित्र एक अपना साथी होता है, सुख दुख में अपने काम आता है, और वो समझो हमारे पास नहीं है और काफ़ी दिन हो गया है, तो हमें ऐसा लगता है कि कब वो मिले। जैसा आ, नहीं चलिए जैसा छोड़ दीजिए, यहीं पे समझिए कि आपको उससे मिलना है तो आप उसके लिए आसुसले आहेत, आप एकदम इंतज़ार में हो। हे सांगण्यासाठी एखाद्या दृष्टांत वापरा व तो स्पष्ट करा। तो ये चीज़ को बताने के लिए जो अभंग में जो बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिए हैं उसमें से कोई एक एग्जाम्पल जो सूटेबल लगता है आपको वो आप चुनो और उसके बारे में स्पष्टीकरण करो। तो चलिए देखते हैं उत्तर में। तो चलिए हम क्या करते हैं, ये है हमारा आंसर और इसके लिए हम इमेज जो है पोएम में से ये ले रहे हैं। अब यहाँ पे इमेज से आपको समझ में आ जाएगा कि एक जो बेटी है वो अपने मुरारी, अब मुरारी पे पिता भी हो सकते हैं, मामा भी हो सकते हैं, भाई भी हो सकता है। मुरारी वही है जो मायके से आएगा और बेटी को ससुराल से लेकर अपने मायके में अपने घर वापस चला जाएगा। तो बेटी क्या कर रही है, इंतज़ार कर रही है किसका, मुरारी का, कोई आए और उसे लेकर जाए। तो ये एक सूटेबल जो आ, ये काव्य पंक्ति है ये हमें यहाँ पे जचेगा, मतलब मैच करेगा, इसके लिए हमने ये चीज़ का एग्जाम्पल लिया। तो यहाँ पे लिखा है कि दिवाळीच्या मुळा लेकी आसावली पाहतसे वाटुली पंढरीची। तो ये हमने ऑलरेडी एक्सप्लेन किया स्टूडेंट्स। अब हमको क्या करना है कि हमारे मित्र से हमको मिलना है और इसीलिए हमने ये वाले ओड़ी को चुना है। तो देखिए क्या लिखा है, जवळच्या मित्राच्या भेटीला आसुसलेला आहोत यासाठी, मतलब पास के करीब के दोस्त के लिए, दोस्त से मिलने के लिए मैं इंतज़ार कर रहा हूँ, परेशान हूँ, इस हूँ, इसलिए मला मुझे सारे उदाहरण में से वरील दृष्टांत, ये वाला जो दृष्टांत है अतिशय योग्य वाटतो, अतिशय योग्य वाटतो। मुझे लगता है कि ये जो आपने कंडीशन दिया है उसके ऊपर ये वाला ओडी बराबर योग्य है और आपको भी लगता रहेगा क्योंकि यहीं से समझ में आ रहा है आसुसलेले। अब आपको उसको स्पष्ट करना है तो एक कारण आपने बताया कि कारण दिवाळीच्या सणात, दिवाली के त्यौहार पे ज्याप्रमाणे जिस तरीके से सासरी गेलेल्या मुली, ससुराल में गई हुई बेटी, माहेरच्या मायके से लोकांना भेटण्यासाठी व्याकुळ असते। माहेर के लोगों से मतलब अपने मायके मायके में जो लोग हैं उसकी मम्मी, उसके भाई बहन, उनसे मिलने के लिए एकदम व्याकुल रहती है, एकदम परेशान रहती है, तरसते रहती है। त्याचप्रमाणे उसी तरीके से मेरी भी ये हालत है कि मेरे दोस्त से मिलने के लिए मैं भी एकदम तड़प रहा हूँ क्योंकि काफ़ी दिन हो गया उससे दूर होकर। त्याचप्रमाणे मी देखील माझ्या गावाहून आलेल्या मित्राच्या भेटीसाठी आसुसलेलो आहे आहोत आहे समझिए। तो आप गांव से बुलाओ या आपके पड़ोस की बात करो चल जाएगा क्योंकि आपको अपने मर्ज़ी से लिखना है। तो उसी पर प्रकार से मैं भी क्या कर रहा हूँ, अपने गांव से जो मेरा दोस्त आया उसके वो आ चुका है पर मुझसे मिला नहीं है और इसीलिए मैं भी एकदम इंतज़ार कर रहा हूँ। तो देखिए क्वेश्चन क्या था कि तुम्ही तुमच्या जवळच्या मित्र किंवा मैत्रिणीच्या भेटीला आसुसल्या आसुसले आहेत। तो तुम तुम्हारे करीब के दोस्त से मिलने के लिए बेताब हो, तो इसके लिए कौन सा ओडी जो है इसमें से आपको सही लगता है, तो आपको ये वाला ओडी अच्छा लगता, सही लगता है। और फिर आपने स्पष्टीकरण बोला कि पास का जो मेरा दोस्त है उससे मिलने के लिए मैं बेताब हूँ और इसलिए मुझे ये वाला जो दृष्टांत एग्जाम्पल जो है ये मुझे बेहद बहुत ज़्यादा एकदम सबसे सही सूटेबल लगता है। और कारण दिया आपके कि दिवाली के त्यौहार में जिस तरीके से ससुराल गई हुई बेटी जो होती है मायके के लोगों से मिलने के लिए व्याकुल रहती है, उसी तरीके से मैं भी मेरे गांव से आए हुए दोस्त से मिलने के लिए एकदम परेशान हूँ, इंतज़ार में हूँ। चलिए तो सारे प्रश्न के उत्तर यहाँ पे ख़त्म होते हैं। अब आपको सिर्फ ये बताना कि अगर आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन का भी एक्सप्लेनेशन चाहिए जो आपके एग्ज़ाम के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा तो आप प्लीज़ कमेंट करिए। और फिर अब मिलते हैं अगले वीडियो में। कमेंट करिए, शेयर करिए स्टूडेंट्स। और चलिए फिर जैसे आपको जैसे समझ में आएगा आप बताइए। तो चलिए मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thank you very much.